मस्कार वैब दुनिया के फड़ावड मुलेटिंग में आप सभी का सुवागत है और नज़र डालेंगे आज की खास सुर्खियों पर देश में कोरोना के बढ़ते खत्रेगी में 6 देशों चीन, हॉंग कॉंग जापा, अंदक्षिन, कोरिया, सिंगापूर और थाइलेंड से भारत आने वाले यात्रियों के लिए RT-PCR टेस्ट जरूरी विदेश से आने वाले यात्रियों में 2% यात्रियों का होगा रेंडम टेस्ट कोरोना की तीसरी लेहर के आहट के बीच वैक्सिन की किल्लत से बढ़ सकती है मुश्किले मध्यपरदेश से इत कई राजों में कोवी शिल्ड वैक्सिन की किल्लत बूस्टर के पात्र 80% लोगों को लगाना है कोवी शिल्ड का बूस्टर डोल सिंगापूर होते हुए चीन से चन्ने पहुचा एक कारोबारी कोरोनाल वायरस से संक्रमित कारोबारी में संक्रमन के कोई लक्षेड ने उसे प्रतकवास में रखा गया है और वह स्वास्ता अधिकारियों की निग्रानी में है मिर्बाचनायोग ने घरेलू प्रवासी मधाताओ की सुविधा के वास्ते रिमोट वोटिंग की शुरुवाती मोडल तयार किया इसके प्रदर्शन के लिए राजनितिक दलो को 16 जनवरी को आमंत रिखिया गया विशेश पुलिस कमिशनर कानून वेवस्था दीपेंद्र पाठक ने कहा कि राजधानी दिले में नववर्ष की पूर्वसंध्या पर 2500 महिला पुलिस कर्मियों समित 16,500 पुलिस कर्मी किये जाएंगे तैनाथ, 1600 से जादा पुलिस पिकेट भी मनाये जाएंगे दलाई लामा के दौरे के बीच की जासुसी के शक्त में बिहार के गया में सुरक्षा एजनसी को संदिक दचीनी महिला की तलाश उस महिला का स्केज भी जारी किया गया है स्पी गया हर्पिक कौर ने कहां कि महाबोधी मंदिर की सुरक्षा हमारी प्राथमिकता रहती है पाकिस्तान में हिंदू महिला की बरबर हत्या पर भारत ने जुताई चिंता विदेश मंत्राले का बयान अपने हां अलपर संखेकों की सुरक्षा सुरिश्चित करे पाकिस्ता अरुनाचल प्रदेश में पाराशुन्य से नीचे लुड़कने के साथ ही राज जिगे कम से कम छे जिलों में मध्यम से लेकर भारी बरफ बारी हुई लोग घरों में रहने के लिए मजबूर बोमदिला तवांग सड़क पर 13,700 फूट की उचाई परस्तित सेला पास बीते तीन दिनों से एक फूट से ज़ादा बरफ की चादर से लुड़का वित्वंत्री निर्मला सीता रमन को गुर्वार को एमसे मिली छुट्टी उन्हें वाइरल बुखार के लक्षन आने पर सोमवार को एमसे में भीटिक रहे गये प्रधान मंत्री लरिंद मोदी की मा हीरा बाग के स्वास्त में सुधार यूएन मैता इंस्टिटूट ओफ कर्डियोलजी एंड रिसर्च सेंटर एमदाबाद ने मेडिकल बुलिटिंग जारी कर्दीशन करी भाजपा परवक्ता सुधान शुत्रिवेदी का कॉंग्रेस पर निशाना सत्ता में आने किनी कॉंग्रेस हिंदू की तिश्य होने का स्वांग करती है उसके निता राहूल गांदी को राम तक की संग्या देर डालते हैं सब तक आवाने के बाद उसके लिए हिंदू आतंगवादी और बूग को हराम हो जाते है उसबिकिस्तान में खासी का सिरफ पीने से 18 बच्चों की मात विभिना केंद्री एजेंसी और उत्रपदेश के आउशदी विभाग केक दलने नोएड आस्तित मेरियन बायोचेक की कारेले पर मारा च्छापा कमपनी भारत में डॉक वन मैक्स नामक खासी की दवा नहीं मेश् केंद्री मेंद्री जोतिरादी दिसिन्द्या ने कहा कि हमें सदेव सावधारी वरती चाहिए हर दिन लगबग 90,000 विदेशी भारत आते हैं इनमें से दो प्रतीशत की ही कोविट नेस्ट हो रही है केंद्री मेंद्री जैराम ठाकु ने जोतपूर में साधा राज जोस्थान की गहलोस सरकार पर निशाना कहा रोजगार की बात तो दूर है यहां कई बार पेपर लिख होता है समाजवादी पैटी के मुख्या क्रेश आदो ने कहा कि योगी सरकार चुनाओं का सामना नहीं करना चाती क्योंकि वो जानते हैं कि अगर वो जनता की सामने गए तो जनता उन्हें बूरी तरह से हरा देगी उपचनाव में लोगों ने एक जूट होकर भाजपा की गलत मीतियों के खिलाफ वोट डाला था मामूली गिरावट के बाद शेयर बाज़ार में बढ़क बीएसे सेंसर की दोसोचोवीस अंग की बढ़क के साथ 61,134 अंग पर हुआ बन एनसी का निफ्टी भी 79 अंग मजबूत होकर 18,181 अंग पर हुआ बन फिल्म पठान पर चली सेंसर बोड की केची बेश्रम गाने सहित कुछ दुरुष्यों को हटाने का सुझाओ नरत्म मिश्रा ने बोड की फैसले को सराहा का रील लाइफ रियल लाइफ पर डालती है से 2222 के आखरी शुक्रवार को चार फिल्में होंगी रिलीस डेल लाग का दूढ़ा के साथ तीन दफ दिल्म में कनेक्ट लथी और हिट सेकेंड केस सिनेमा घरों में होगी रिश्रम फिल्म प्रोडेसर नेतीन मोहन का रिगल साथ वर्शनेतीन को दिल का दौरा पढ़ने के बाद अस्पराल में किया गया था भरती लाडला बोल राथा बोल यम्ला पगला दिवाना इंसाफ महासंग्राम दस जैसी फिल्म में की थी प्रोडेस प्रोडेसर नेती फिटाफर बुलेटेन और थाज़ा अपडेट के लिए लगातार बनी रही हमारे साथ यानि आपको विजित करना है वैब दुनिया पर है